पहले जो होता है एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक स्टिमुलस चाहिए और हमें पाँच परसेंट फिस्कल डेफिसिट के लिए तैयार रहना चाहिए। कोई बड़ी बात नहीं, कोई बात नहीं, इसमें पॉलिटिकल पॉइंट्स देखने वाली बात नहीं है। दूसरी बात मैं ये चाहूँगा कि जो टैक्स स्ट्रक्चर है, एक सिंप्लीफाइड स्ट्रक्चर बनाइए, तीन स्लैब बनाइए, ख़त्म कीजिए और हर कोई टैक्स दे। बहुत ज़्यादा इसको कॉम्प्लिकेट ना करें। रियल एस्टेट जो बहुत, मैं रियल एस्टेट पे क्यों ध्यान दे रहा हूँ, सबसे ज़्यादा अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्करों को एम्प्लॉय करता है रियल एस्टेट। अब भी हमारे यहाँ real estate full fledged industry का दर्जा नहीं है उसको, एंड कॉस्ट ऑफ बोरोइंग बहुत ज़्यादा है, इस पर हम चाहते हैं कुछ करें। एक नेशनल इक्विटी पॉलिसी हो कि अगर हमारी हर कंट्री की एक नेशनल इक्विटी पॉलिसी है, हमारी इक्विटी पॉलिसी क्या है मुझे नहीं पता, उस पर एक मतलब विचार विमर्श करने की सख्त आवश्यकता है। और एक और बात है जो मैं, जिसका मैं गवर्नमेंट की तरफ ध्यान लेना चाहूँगा, वो है हमारा ई कॉमर्स। हमने पीछे देखा ई कॉमर्स के कारण हमारे लोकल दुकानदार काफ़ी परेशान हो रहे। एक ई कॉमर्स पॉलिसी लाई जाए जिससे ई कॉमर्स को एक रेगुलेट किया जाए, एक लेवल प्लेइंग फील्ड बनाया जाए। ये हम सबको पता, अगर हम नौ परसेंट की दर से बढ़ेंगे तो हम तीन साल में ये अपना पाँच ट्रिलियन का टारगेट पा सकते हैं।
सबसे पहले तो ये है कि जो हमारे यहाँ का टैक्सेशन सिस्टम है वो बहुत ही ख़राब है। जो हमारे यहाँ का टैक्सेशन, एक तो हम इनकम पे भी टैक्स देते हैं और उसके बाद हम जो एक्सपेंडिचर करते हैं उस पर भी टैक्स देते हैं। तो सबसे पहले तो सरकार को Businessmen या आम आदमी किसी को भी राहत देने के लिए टैक्सेशन का ये सिस्टम बनाना चाहिए। इनकम के अलावा वो केवल एक्सपेंडिचर पे अगर टैक्स लेते हैं तो उससे सरकार के भी राजस्व में बढ़ोतरी होगी और लोगों का जो व्यय होगा सिर्फ उसी पे टैक्स लगेगा और इनकम पे टैक्स नहीं लगेगा। आज इनकम पे टैक्स लगने की वजह से तमाम लोग, सरकार का जो टैक्स सिस्टम है चाहे वो gst को लेके हो या इनकम को लेके हो, वो बिल्कुल भी सही नहीं है, जिसकी वजह से आम आदमी हमेशा यही इसी प्रयास में रहता है कि कैसे इसे बचाया जाए और कैसे इसको छिपाया जाए। दूसरे हमारे यहाँ के जो लोन का सिस्टम है वो इतना हाईली इंटरेस्ट के साथ है। आप कहीं पे भी जाइए, किसी भी देश में जाइए, वहाँ पे जो लोन का सिस्टम है आप दो से लेके चार परसेंट तक लोन दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी लोन अगर आप लेते हैं तो दस परसेंट से लेके और अट्ठारह परसेंट तक उसकी इंटरेस्ट पेड किया जाता है। उसके साथ ही हमारे यहाँ जो gst सिस्टम बनाया गया, आज उसमें कम से कम चार से पाँच बार सुधार किया गया, लेकिन अभी भी वो पूरी तरह से परफेक्ट नहीं है।
अमर उजाला ग्रुप का media school the Aarohan media school यानी टैम्स दे रहा है सुनहरा मौका।
एक साल के डिजिटल कोर्स में सीखें पत्रकारिता। कोर्स में सफल हुए छात्रों को मिलेगा प्लेसमेंट।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।